हलो फ्रेंड मैं हूं सुनिता जोशी आप सबका मेरे चैनल सुनिता पतिव जोशी में स्वागत है आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ जाली दार इडली जो सूजी की बनी हुई है सूजी की सॉफ्ट इडली यह बनाना बहुत ही आसान है और मिंटों में बनकर त लिखेंगे से चले स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने दो कप सूजी यह इस कटोरी के नाप से लिए मैंने दो कप सूजी ली है देखिए दानेदार वाली है आप चाहें तो बारिक भी ले सकते हैं पर बारिक से इस तरीके की नहीं बनेगी थोड़ी सी दानेदार लेनी होगी अब इसमें डालेंगे हम दो कप सुजी में एक कप खटा दही हमारा खटा होना चाहिए अब इसमें डालेंगे एक चमच चीनी वीडियो को बिना थोड़ा और पानी डालेंगे मैंने लगबग यहाँ पर एक से डेड़ कप पानी डाला है इस तरीकी का होना चाहिए देख लीजिए अब ढगकर हम 15 मिनिट के लिए ढगकर रख देंगे उसके बाद 15 मिनिट बाद इसमें हम आधी चमज बेकिंग सोडा डालेंगे पहले से ही हम इडली मेकर को गर्म करने के लिए चड़ा देंगे उसमें पानी डाल देंगे जब पानी की आवाज आने लग जाए तभी हमको इस सोडा डालना है थोड़ा सा पानी ओ डालेंगे हम इदेखिए इसको अच्छे से मिक्स करना है एक ही तरफ चलाते हुए इदेखिए इस तरीके का बेटर होना चाहिए हमारा अब हम सांची में तेल लगा देंगे वह बेटर को डाल देंगे इस तरीके से ज्यान रखिए पानी जब गरम होने लगे तभी हमको बेटर में सोडा डालना है और ओयल पहले से लगा के रख देना है और यह देखिए सांची को हम इसमें रख देंगे और ढखकर मेकर को हमें ढख देना है उसके बाद 20 मनित बाद हम देखेंगे यह देखिए हमारे इडली फूल गई है किती बढ़िया फूल कर तयार हुई है हमारे इडली यह देखिए नयप से हम लगा के देखेंगे बिलकुल बेटर नहीं चिपक रहा ए हमारे इडली बन गई है अब इसको कपड़े की सायता से निकाल लेंगे जब ये बिल्कुर थंडा हो जाए तब ही हमको इडली निकालनी है नहीं तो इसके चिपकेगी देखिए बिल्कुल उपर से भी सुकी हुई है हमारे इडली ये देखिए अच्छे से निकल जाएगी बिल्कुल भी नीचे चिपकी हुई नहीं है और देखे कितनी जालीदार इडली बनकर तैयार हुई है हमारी ये देखे कितनी सॉफ्ट स्पॉंजी जालीदार वाइट इडली बनकर तैयार हुई है हमारी सफेज सफेद बिल्कुल भी यलो नहीं हुई है ये देखिए बिना इनों के ये देखिए कित्ती बड़ी आइडली अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्ली लाइक शेर सब्क्राइब बेल आइकन जरू दबाना थैंक्स वर वाचिंग